Hello friends, how are you all. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम There ka use देखेंगे कि किस तरह की सेंटेंस हम There की हेल्प से बनाते हैं। जिन सेंटेंसेस में किसी चीज़ के होने या ना होने की बात कही जाती है तो उन सेंटेंसेस को हम There से शुरू करते हैं। इन सेंटेंस में There का कोई meaning नहीं होता है, बस ये एक इंट्रोडक्टरी एडवर्ब कहलाता है। इन सेंटेंसेस में वर्ब इनकम्प्लीट होती है क्योंकि इसमें कोई एक्शन नहीं हो रहा है, कोई काम नहीं हो रहा है इन सेंटेंसेस में, इसलिए ये सेंटेंसेस हमेशा वर्ब टू बी यानी कि इज एम आर और वाज वर से ही बनाते हैं। जो भी हमारा टेंस होगा उसी के अकॉर्डिंग हम लगाते हैं। अगर, अगर प्रेजेंट में है बना रहे हैं तो इज एम आर और अगर पास्ट में बना रहे हैं तो वाज वर। चलिए कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। मेरी जेब में पाँच रुपए का नोट है। अब देखिए यहाँ पर कोई काम नहीं हो रहा है इसलिए कोई वर्ब नहीं है। यहाँ पर पाँच रुपए के होने की बात की जा रही है, तो हमने देखा था ना कि जिस चीज़ के होने या ना होने की बात की जाती है तो वो सेंटेंस हमेशा There से बनाते हैं। तो चलिए सेंटेंस कैसे बनेगा, There is a five rupee note in my pocket. Second example देखते हैं, इस बाग में बहुत सुंदर फूल हैं। There are many pretty flowers in this garden. तो यहाँ पे फूलों के होने की बात की जा रही है, समझ रहे हैं आप। अब पास्ट में कुछ सेंटेंस देखते हैं। जंगल में एक शेर था, तो ये पास्ट का है तो ये वॉज से बनेगा और सिंगुलर है, जंगल में एक शेर था। ओके, तो there was a lion in the forest. Next, इस कक्षा में तीस विद्यार्थी थे, तो there were thirty students in this class. Okay, एक समय एक राजा था। Once upon a time there was a king. There को हम बीच में भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब हम कुछ निगेटिव सेंटेंस देखते हैं, जैसे कि कप में दूध नहीं है, there is no milk in the cup. No या नोट को हम हमेशा हेल्पिंग वर्ब जो भी है जैसे इज एम आर या वाज वर उसके बाद ही लगाएंगे। नेक्स्ट है, गांव में कोई कुआं न था, there was no well in the place. अब कुछ और सेंटेंस देखते हैं, जैसे कि हमें किसी से कुछ कंफर्म करना है, जैसे कि क्या इस टोकरी में फल थे, हम यहाँ कंफर्म कर रहे हैं, हमें कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, हम सिर्फ कंफर्म कर रहे हैं क्या इस टोकरी में फल थे। तो यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब है वो आगे आ जाएगी, चाहे वो इज एम आर हो या वाज वर हो। तो पास्ट का सेंटेंस है तो वर लगाएंगे। Were there fruits in this basket, क्या इस टोकरी में फल थे। यदि सेंटेंस के बीच में कोई इंट्रोगेटिव वर्ड आ जाता है, जैसे कि कक्षा में कोई लड़का क्यों नहीं था, तो यहाँ क्यों सेंटेंस के बीच में आया तो ये डब्ल्यू एच फैमिली से बनेगा why. Why was there no boy in the class, why was there no boy in the class. तो हमें यहाँ कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए। जब हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है किसी भी चीज़ के बारे में तो वो सारे सेंटेंसेस हम डब्ल्यू एच फैमिली से बनाते हैं।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Now it's time to homework. तो चलिए एक सेंटेंस अब आपको बनाना है और comment बॉक्स में लिखकर मुझे बताना है। क्या इस बॉटल में दूध नहीं है? ट्रांसलेट कीजिए और मुझे बताइए। और यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक share ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी लाती रहूँगी। तो फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.